यह जो पेठा है इसको पान पेठा के नाम से बोला जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है तो दोस्तों यह डोड़ा पेठा है यह दोड़ा पेठा के नाम से बोला जाता है तो दोस्तों 175 रुपीज में आपको यह डोड़ा पेठा मिल जाएगा जो की आदा किलो में आपको मिल जाएगा तो ये देखो रेगुलर में केसर पेठा है ये वाला आप देख सकते हो देखो ये केसर पेठा है ये वाला इसकी भी क्वालिटी काफी अच्छी है तो दोस्तो आपका फिर से एक बर्श आगत है एक और नई वीडियो में तो दोस्तो आज आप लोग सोच रहे होंगे कि आज आपके शरीफ भाई कहां आ गए है और आपको क्या दिखाने वाले है तो दोस्तो जैसा मैं आपको अभी अपने व्लोग चैनल पे गाड़ियां दिखाता रहता हूँ सेकेंड एंड कार, लगजरी कार और सुबर बाइक्स वगेरा तो दोस्तो आज आपके लिए मैं स्पेशल आया हूँ आगरा पे जो के यहाँ पे आज मैं हूँ पंची पेठा के स्टोर पे दोस्तो आगरा जो है बहुत फेमस है जो ही चीजों के लिए ताजमेल और आगरा का पंची पेठा तो दोस्तो इसके लिए मैं आपके लिए स्पेशल वीडियो बनाने आया हूँ क्योंकि पंची पेठा की जो शोप हैं अगर आप आगरा आते हो तो आज मिलके आसपास में आते हो तो आपको कई सारी पेठे के वहाँ पे शोप मिल जाएंगी लेकिन जो पंची ओरिजिनल पेठा की जो शोप हैं वो सिर्फ आगरा में 4-5 डेडिकेटिड श्टोर हैं जो कि MG रोड के उपर हैं और आगरा में कई जगापे हैं तो दोस्तो उमी में से आज मैं धौलपूर आउस पे MG रोड के उपर आज मैं आ चुका हूँ पंची पेठा के स्टोर हैं जैसा कि आप देख सकते हो यह पंची पेठा का मेल स्टोर हैं और अंदर से मैं इसकी पूरी डीटेल आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तो एक important चीज में आपको बता दूँ कि यहां का जो address है और contact डीटेल है वो मैं सारी description में डाल दूँगा आप आते हो इसका Google Map की location में आपको शेयर कर दूँगा तो आप असानी से आ सकते हो और यहां से पेठे को लेके जा सकते हो दोस्तो अब आपको मैं इंट्रोडेक्शन दे दिया अब अंदर जाके आपको पूरी जीटेल दिखाने वाला हूँ और सारे प्रेटे की वराइटी आपको दिखा हूँगा तो दोस्तो आज हमारे साथ है हैं प्रकाश जी गुपतर जो के यहां के मेनेजर हैं इस वाले स्टोर के तो इनसे हम थोड़ा बात करते हैं और डीटेल में जानते हैं कि पैठे की क्या का वराइटी यहां पर मिलती है और उनकी क्या क्या क्वालिटी है तो हम प्रकाश जी थेंक्यू आपका पहले तो हमारे चैनल पर बात करने के लिए तो थोड़ा सा हमारे वीवर्स को बढ़ाईए कि आपके पास पैठे की कौन-कौन सी जाहतर वराइटी होती है हम पर करी 27-28 वराइटी है जिसमें रेगुलर पैठे में साधा पैटा होता है केसर है अंगूरी इसको यहां दिखा सकते हैं अभी किसकी टाइम में तो दोस्तों अभी जैसे हमने हिम प्रकाश जी से बात की तो कुछ पैठे की वराइटी में आपको कोशिश करता हूं यहीं पर कैमरे पर दिखाने के लिए तो देखो यह आप देख सकते हो इस जिए जो पेठा है इसको पान पेठा के नाम से बोला जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है आप डेफिनिटली मैं आपको रेकमेंट करूंगा अगर आप आग रहा आते हो पंची पेठा की स्टोर से यहीं से आप पेठा खरीबना बहुत ही अल्टीमेट आपको क्वालिटी में आपे आपके जी का है तो इसका प्राइस के हो गए यहां पर 175 तो दोस्तों 175 डुपीज में आपको यह लोड़ा पेठा मिल जाएगा जो की आदा किलो में आपको मिल जाएगा क्वालिटी अल्टीमेट यहां पर होती है मैं भी आप विस्वास करना मैं भी घर के लिए अपना ले यहां मिल जाएंगे तो हें प्रकाश जी जैसे मैं थोड़ा पूछना चागगा कि जो यह पान पेठा है इसके अंदर क्या-क्या मेट्रिल बनाए बिलाए जाता है बनावी के लिए बुलकंद होता है काजी होते और पान फ्रेवर होता है तो मैं थोड़ा सा आपका चीपिटो लगवाए और आपके जो आगरा में पंची पेठा के ओरिजिनल कितने स्टोर है तो जैसे आगरा में यह पूरे इसमें दिल्ली में भी दो हैं दिल्ली का आप एड्रस बता दीजिए को कुछ लोग हमारे वीवर समय दिल्ली से भी देख रहे होंगे तो वहां से दिल्ली में बेस्ट पटे लगर में और कनाट प्लेश में तो दोस्तो जो भी इनका दिल्ली में जो यहां पे इस्टोर है उसकी भी डीटेल्स में सारी डिस्क्रिप्शन में आपको डाल दूँगा उनका कॉंटक नमबर उनका गूगल मैप की लोकेशन और कंप्लीट एड तो दोस्तो अब वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और इसकी सारी डीटेल्स में पेटे की आपको बताते हूं वन बाई वन जो की डीटेल्स के साथ सारे प्राइज यह सबसे पहला जो पेठा है वो है cherry mango पेठा जो की 170 रुपे किलो के आसाप से आपको मिल जाएगा और दूसरा जो है cherry खस पेठा जो की यह green color में आपको मिल जाएगा light green में यह भी 170 रुपे किलो है और अब cherry केवड़ा पेठा यह भी 170 रुपे किलो है यह थोड़ा सा छोटे pieces में आपको मिल जाएगे यह वाली जो quality है और यह जो पेठा है यह cherry केसर पेठा है जो के पीले रंग में है इसके बड़े वाली भी आपको मिल जाएगे यह जो छोटे हैं यह half kg के डब्बे हैं सारे और यह बड़ा वाला आपको दिखाता हूँ गुलाब लड़्डू पेठा तो दोस्तो यह भी पेठा बहुत famous पेठा है काफी अच्छी quality में है यह भी तो इन्हें भी आप try कर सकते हो अब है sandwich पेठा दोस्तो sandwich तो हम लोग खाते हैं लेकिन sandwich का पेठा भी यहाँ पे मिलता है जो की 290 रुपे किलो में है अच्छी quality है आप जाके try कर सकते हो और यह अब आगे आने वाला जो पेठा है यह है बच्चो का फेवरेट पेठा दोस्तो चोकलेट पेठा जो की बच्चे तो क्या बड़े भी बहुत पसंद करते हैं इसको खाने में बहुत यह अच्छा लगता है तो अब मैं आपको दिखाता हूँ यह कंचा पेठा तो द 160 रुपे किलो में यह पेठा मिल जाएगा तो दोस्तों अब यह जो आगे दिखाने वाला हूँ यह है अंगूरी पेठा केसर अंगूरी पेठा जो के 140 रुपे किलो है लेकिन यह गीला वाला पेठा होता है इनके बाद दो वराइटी होती है एक ड्राय पेठा होता है एक ये गीला वाला पेठा होता है, तो ये आप देख सकते हो, ये गीला वाला पेठा है, खाने में ये भी टेस्ट में बहुत अच्छा लगता है, और ये है नॉर्मल अंगूरी पेठा, वो केसर में है, ये नॉर्मल स्टेंडर्ड ये वाला केसर पेठा है, और ये अंगूरी प पेठा 130 रुपे किलो है और जो साधा पेठा है वो दोस्तों आप देख सकते हैं 100 रुपे किलो है यहाँ पर आदा किलो का जो डब्बा है वो आपको 50 रुपे मिल जाएगा दोस्तों दुकान आपको बताता हूं कि जन्वन दुकाने आपको पेठे की सारी वराइटी दिखाई दिये आप यहां के पेठे की डीटेल के साथ मैं पहले का फीडबेक भी लेके आपको जरूर दिखाबबा कि कस्टमर का क्या क्या कहते हैं दूर दूर से लोगा रहे हैं आप गिल्पकर अब जबनानी तो यह दूर जय है तो आप व्याज आप अपने लिए तो आप उसी के देखके आईडिया लगा सकते हूं के पेठे की क्वालिटी क्या होगी तो आप जैसे पेठा तो काफी ताइम से यहां से लेके जा रहे होंगे तो आपको वालिटी के बारे में क्या फी काफी पुरानी पर में इनकी ब्रांचेज बहुत है अगरा तो यह आप भी मानता है कि यह ओरिजिनल है यहां का जो डेडिकेटीड जो यहां पे इस्टोर है बहुत बहुत और क्वालिटी में कोई कॉम्प्रॉमाइज नहीं है और आप प्राइस से इनके सटिस्पाइडर प्राइस और उसके साफ साथ हमारी वीवर को धर ना चाहोते कि गो आप उनको होगे आप उनको भी बताना चाहोगे कि वो भी ऐ लोक्र लेके सकते हैं दो्स्तों औ hunt les तो दोस्तों ओनलाइन की जो लिंक है बोदिना आपको इसक्रिप्शन के अंदर देख वह पहाँ से भी पर्चेस्टेशिए दो ही दो की एक नहीं मिलेगा नहीं वो मैरे इंपॉर्टिन चीज सबसेतमियों आपी बताई है को भॉलिटी के साथ नहीं होता है प्राइज जो इनके फिक्स है जो कि अपने फिक्स हों थो क्वालिटी आपको अच्छी लेगी किस्टमर को क्वालिटी मेंटर करती है तो बहुत बहुत शुक्री आपकर बात करने के लिए तो दोस्तो अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर नमकीन की वराइटी से स्टार्ट करते हैं यह जो नमकीन है आप यह देख सकते हो राजभोक मिक्षर नमकीन है जो की 200 रुपे पर केजी के साब से है अगली वाली जो नमकीन आप देख सकते हो यहाँ पर सतरंगी मिक्षर नमकीन है जो की वो भी 200 रुपे किलो है तो इस लाइन में आप देख सकते हो, 200 रुपए किलो वाली जादा नमकीन है, जैसे नवरतन मिक्षर, ये वाली मेरी भी फिवरेट है, मैं भी उसको यूज करता हूँ, ये नमकीन जो है, तो ये है नवरतन मिक्षर, और ये चने की दाल की नमकीन है, ये वाली ये मुंग दाल की नमकीन है ये चना नमक नमकीन है और ये चना मसाला जो कि चना नमक और चना मसाला ये 240 रुपे किलो है तो दोस्तों नमकीन की भी काफी सारी वराइटी जहां पर मिल जाएंगी और देखो ऊपर जो नमकीन देख सकते हो वो पापड़ी ये तो यह साथ जो पंची पेठा के जो पर जो डेडिकेटिट विडियो अब आपको मैंने सारी जिदिए हैं तो यह देख सकते हो अब यहां पर पूरा स्टोर इंका है यहां पर सारे आपको पेठे मिल जाएंगे वो पान पेठा की राइटी देगी है और यह सारे जो यह जो स्टेंडर पेठा है बहुत सारा भी जाएगा आपको द्राइब है और यह कोगोनेट पेठा को यहां पर पंची पेटा का सारा इस्टोर का जो भी यहां पर पैटी की वराइटी जो कि पान पेठा करके है और आपको शोगी है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगाए तो लाइक कर देना याद और शेर कर देना इस वीडियो को अपने फ्रेंट्स के साथ शोगी हैות कि आपके अगर वीडियो की नोटिथिकेशन आपके पास सबसे पहले आजए तो दोस्तो जैसा आपके शरीप आपको सुपर बाइक की शुपर कार की और काफी सारी वीडियो आपको दिखाते रहते हैं उसी के लिए आपके शरीब भाई आज आपके लिए कुछ डिफेर्ट वीडियो लेके आएते हैं जो कि पैठे से रिलेटिव तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लेगी है तो लाइक करत अगली वीडियो में जल्दी से मिनते हैं आपके साथ एक सुपर बाइक के या आपके व्लॉग के साथ जब तक के लिए अपना ख्याल रखें टेक क्यार बाबाए थैंक्यू फो गॉर्ची